Hey commercians, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम करने वाले हैं important adjustment of cash flow statement. Cash flow statement में कौन-कौन से एडजस्टमेंट तुम्हारे exam पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे उन चीज़ों को एंड एक एक चीज़ को स्टेप बाय स्टेप पूरी तरीके से क्लियर करने की कोशिश करेंगे। देखो, Cash Flow Statement कोई टफ टॉपिक नहीं है, तो स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। बस दो चार एडजस्टमेंट है जो तुमको ध्यान में रखने की ज़रूरत है, वो भी तुमको ऑलरेडी आते हैं, बस तुमको मैं रिकैप करवा दे रहा हूँ जहाँ पे तुमको फ्रेश हो जाएगा वो चीज़ एंड तुमको आराम से वो चीज़ क्लियर हो जाएगी एंड तुमको exam में हेल्प मिलेगी। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला एडजस्टमेंट जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो है तुम्हारा provision for tax. Provision for tax तुमको बहुत जगह काम आने वाली चीज़ है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रोविज़न फॉर tax के रिगार्डिंग में मैं कुछ केसेस क्रिएट करता हूँ यहाँ पे कि किन केसेस में किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे मैं ले रहा हूँ केस वन। मान लेते हैं केस वन पे तुमको सिर्फ और सिर्फ दिया हुआ है प्रोविज़न फॉर tax. अब ये करंट ईयर का है, प्रीवियस ईयर का है, ओपनिंग है, क्लोजिंग है, कुछ नहीं दिया हुआ है। ओनली तुमको यहाँ पे दे दिया है प्रोविज़न फॉर tax, क्वेश्चन में तुमको दिया हुआ है, उसका अमाउंट तुमको दिया हुआ है, मान लेते हैं टेन थाउजेंड रुपीज़ ये तुमको दिया हुआ है। तो इसको तुम करोगे क्या? ये तुम्हारा प्रोविज़न फॉर tax. अब यहाँ पे तुमको कोई इन्फॉर्मेशन ना देने की वजह से कोई क्लैरिटी नहीं होती है, तो हमेशा याद रखना ये टेन थाउजेंड को हम करंट ईयर का प्रोविज़न मानेंगे, ये करंट ईयर का प्रोविज़न है एंड इसी टेन थाउजेंड को हम टैक्स पेड भी मानेंगे, बिकॉज हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, तो हमको ये चीज़ करनी पड़ेगी। अब करंट ईयर का प्रोविज़न कहाँ जाता है और टैक्स पेड कहाँ जाता है, तो ये तुमको पता होना होगा ऑलरेडी। करंट ईयर का जो प्रोविज़न होता है वो जाता है तुम्हारा net profit before tax and EOI निकालने के लिए, ये वहाँ पे जाके ऐड होता है। और टैक्स पेड तुम जब ऑपरेटिंग activity बनाते हो तो तुम्हारे सबसे लास्ट में जो आता है, जहाँ पे तुम working capital before change working capital, फिर working capital एडजस्ट करते हो, उसके बाद जो तुम्हारा आता है कैश फ्रॉम ऑपरेशंस, उसके बाद यहाँ पे टैक्स को जो एडजस्ट करते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे टैक्स पेड को हम लेस करते हैं इन ऑपरेटिंग activity पे। ये तुमको क्लियर हो गया। अब आते हैं केस टू पे। केस टू में क्या दिया होगा? केस टू पे मान लेते हैं तुमको ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों अलग-अलग दिया हुआ है। अगर तुमको दोनों अलग-अलग दिया हुआ है तो क्या करेंगे, देखते हैं यहाँ पे। फॉर एग्जांपल ले लेते हैं, तुमको ओपनिंग दिया हुआ है टेन थाउजेंड, या तुमको दे दिया है डेट के वाइज, या तुमको एग्जैक्टली ओपनिंग दे दिया है, या तुमको डेट दिया होगा, ईयर के स्टार्टिंग का डेट दिया होगा, जनरली अप्रैल दिया रहेगा एंड एंड का डेट दिया रहेगा मार्च, या मान लेते हैं यहाँ पे क्लोजिंग दिया रहेगा तुमको ट्वेल्व थाउजेंड या एनी अमाउंट एट थाउजेंड या कुछ भी दिया हो। तो यहाँ पे जो तुम्हारा ओपनिंग बैलेंस होता है, मतलब प्रीवियस ईयर का तुम्हारा बैलेंस है, वो ओपनिंग बैलेंस मतलब प्रीवियस ईयर का प्रोविजन माना जाएगा। प्रीवियस ईयर का जो प्रोविजन होता है इसको हम मानेंगे टैक्स पेड।
ये है तुम्हारा टैक्स पेड। टैक्स पेड क्या हो गया मतलब यहाँ पे तुम्हारा टैक्स पेड प्रीवियस ईयर का प्रोविजन होता है या तुम्हारा करंट ईयर का ओपनिंग बैलेंस को हम बोलते हैं टैक्स पेड। और जो तुम्हारा क्लोजिंग रहेगा, कुछ भी अमाउंट हो, कम हो ज़्यादा हो, प्रीवियस ईयर से फर्क नहीं पड़ता, ये तुम्हारा जो क्लोजिंग बैलेंस रहेगा ये होगा तुम्हारा करंट ईयर का प्रोविजन। अब ट्रीटमेंट हमने ऑलरेडी मैं ऊपर बता चुका हूँ क्या होगा, net profit before tax and EOI में ऐड होगा और ऑपरेटिंग activity में लेस होगा। केस थ्री, केस थ्री को बनाने के लिए हमको प्रोविजन फॉर टैक्स का लेजर बनाना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे लेजर देखते हैं, लेजर किस तरीके से बनता है। ये तुम्हारा लेजर है। यहाँ पे सबसे पहले हम दिखाते हैं बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, मतलब ओपनिंग बैलेंस जो होगा तुम उसको यहाँ पे शो कर देंगे, ओपनिंग बैलेंस को। यहाँ पे दिखाएंगे टू क्लोजिंग बैलेंस या टू बैलेंस कैरिड डाउन, मतलब ये तुम्हारा क्लोजिंग बैलेंस रहेगा। अब ये इंफॉर्मेशन तो ऊपर भी दी हुई थी, केस टू में भी सेम चीज़ें थी। यहाँ पे एक चीज़ एक्स्ट्रा दी होगी, वो होगी तुम्हारा टैक्स पेड। अगर तुमको टैक्स पेड दिया हुआ है, मतलब यहाँ पे कैश या तुम लिख सकते हो पेड, जो टैक्स पे किया गया है उसको यहाँ पे शो करेंगे। अब ये टैक्स पेड कहाँ जाता है ये तुमको पता ही है ऑलरेडी, ये तुमको टैक्स पेड डायरेक्टली दिया हुआ रहेगा। और यहाँ पे इसका जब बैलेंस करेंगे हम, इसका जब बैलेंसिंग फिगर निकालेंगे, यहाँ पे ये बैलेंसिंग फिगर रहेगा, ये जो तुम्हारा अमाउंट आएगा ये है तुम्हारा करंट ईयर का प्रोविज़न। ये तुम्हारा पहला एडजस्टमेंट खत्म, ये पहला एडजस्टमेंट था। अब आते हैं हम सेकेंड एडजस्टमेंट पे। सेकेंड एडजस्टमेंट में हमको डिस्कस करना है Dividend के रिगार्डिंग। अब देखो देखो तुम्हारा Dividend जो रहता है कब पेड है, क्या मानेंगे, किस तरीके से Dividend में क्या क्या चीज़ें आ सकती है, उसको यहाँ पे हम चेक करते हैं। ये तुम्हारा सेकंड चीज़ मैं बता रहा हूँ यहाँ पे अभी इस टॉपिक पे। Dividend तुमको क्वेश्चन में डायरेक्टली दिया होगा Dividend पेड है या नहीं है। अगर तुमको Dividend पेड नहीं दिया है तो तुमको कुछ नहीं करना है। बट अगर तुमको प्रपोज Dividend दिया हुआ है, अगर तुमको प्रपोज्ड Dividend दिया हुआ है वो भी प्रीवियस ईयर का, कब का, ये अगर, अगर प्रीवियस ईयर का प्रपोज्ड Dividend है तो इसको क्या कहते हैं हम, net profit before tax and EOI calculate करने के लिए वहाँ पे इसको हम ऐड करते हैं। और ये प्रपोज Dividend प्रीवियस ईयर का हम इसको पेड मानते हैं करंट ईयर पे। तो करंट ईयर पे पेड मानते हैं तो ये कहाँ जाता है, ये तुम्हारा करंट ईयर का पेड जाता है तुम्हारा फाइनेंसिंग activity में माइनस किया जाता है एज Dividend पेड। अगर क्वेश्चन में इंटरिम Dividend दिया होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, वो तुम्हारा इंटरिम Dividend ऊपर ऐड होगा, यहाँ पे लेस होगा। बट एक चीज़ यहाँ पे समझने वाली ये है कि अगर तुमको क्वेश्चन में प्रीफरेंस Dividend दिया होगा, अगर क्वेश्चन में तुमको प्रीफरेंस Dividend दिया होगा तो वो भी तुम्हारा सेम ट्रीटमेंट होगा जो Dividend का है। बट अगर क्वेश्चन में तुमको प्रीफरेंस Dividend पे किया है या नहीं किया है कुछ नहीं पता है, तुमको बैलेंस शीट में दिख रही है कि प्रीफरेंस Dividend वहाँ पे है, बट प्रीफरेंस Dividend के पेमेंट के बारे में कुछ बताया नहीं है, और इक्विटी Dividend पे कर रहा है, इक्विटी शेयर्स को Dividend पे कर रहा है, जब इक्विटी शेयर्स को Dividend पे कर रहा है तो हमको यहाँ पे एक चीज़ क्लियर रखनी चाहिए कि जब तब जब तक प्रेफरेंस शेयर्स वालों को Dividend नहीं दे देगा तब तक इक्विटी वालों को देना अलाउ ही नहीं है। तो इक्विटी वालों को कहाँ से देगा? इक्विटी वालों को देगा तो तुमको प्रेफरेंस वाले पीछे पड़ जाएंगे कि हमको पहले दे। एक्चुअल में लॉ यहाँ पे ये है कि पहले प्रेफरेंस वालों को देना चाहिए फिर इक्विटी वालों को। तो अगर तुमको क्वेश्चन में दिख गया कि इक्विटी वालों को पे कर दिया है तो तुम Dividend को पे कर देना, चाहे क्वेश्चन में बोला हो या ना बोला हो। तो यहाँ पे वही चीज़ सेम होगी, ऐड करेंगे और यहाँ पे लेस करेंगे फाइनेंसिंग activity पे। ये तुम्हारा सेकंड चीज़ थी जो बताने की ज़रूरत थी। एक और चीज़ है यहाँ पे फाइनेंसिंग activity से रिलेटेड है, मैं उसको केस नंबर थ्री ले लेता हूँ, वो है तुम्हारा इंटरेस्ट के रिगार्डिंग। अगर मान लेते हैं कि तुमको इंटरेस्ट पे करना है debentures पे, तुमको बोल दिया कि इंटरेस्ट पे किए हैं हम debentures पे, तुमको परसेंटेज दिया हुआ रहता है, कैलकुलेट करेंगे। अब ओपनिंग और क्लोजिंग debentures अलग अलग दिया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल लेते हैं, debentures तुमको दिया हुआ है, ओपनिंग बैलेंस दिया हुआ है वन लाख का एंड क्लोजिंग बैलेंस दिया हुआ है टू लाख का, एंड यहाँ पे दिया हुआ है टेन परसेंट debentures. तो हमको इंटरेस्ट टेन परसेंट देना है, क्लियर है, बट कौन से अमाउंट पे, एक लाख पे या दो लाख पे, ये इंपॉर्टेंट है बिकॉज यहाँ पे तुम्हारा आंसर बहुत चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे जब तक क्वेश्चन में तुमको कुछ नहीं बोला होगा, हम हमेशा मानेंगे कि ओपनिंग में देंगे, हमेशा ओपनिंग में देंगे। ये जो दो लाख है मतलब है एक लाख फ्रेश इशू है, ये एक लाख तुम्हारा क्या है, फ्रेश इशू है जो तुम्हारा बढ़ा है इस साल पे। तो हम ये मानेंगे कि ईयर एंड में ही क्या कर रहा है, इस फ्रेश इशू कर रहा है। ईयर एंड में किया है तो उस पर इंटरेस्ट देने की जरूरत नहीं है। अगर क्वेश्चन में कुछ और दिया होगा तो उसके अकॉर्डिंगली करेंगे, कुछ नहीं बोला होगा तो हमेशा ओपनिंग पे माना जाता है। अब हम देखते हैं fourth number adjustment. Fourth number adjustment में डिस्कस करना चाहता हूँ रिगार्डिंग investing activity. Investing activity से रिलेटेड मतलब तुम्हारा सिर्फ और सिर्फ depreciation के रिगार्डिंग ही है, जहाँ पे तुमको एडजस्टमेंट की जरूरत पड़ेगी। तो क्वेश्चन में अगर simple सा depreciation दिया हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है। मेन दिक्कत आती है जब तुमको प्रोविजन दिया हो साथ में, प्रोविजन फॉर depreciation. तो प्रोविजन फॉर depreciation के लिए तुमको लेजर आना चाहिए। तो मैं डायरेक्ट लेजर पे आ रहा हूँ, प्रोविजन फॉर depreciation का लेजर बनाएंगे यहाँ पे हम। इससे तुमको दो चीज़ें निकलती है कि करंट ईयर का depreciation क्या है और तुमको इसका फिक्स्ड एसेट भी बनाना पड़ेगा, उसका लेजर, तो वहाँ पे तुमको पता चलेगा कि इस साल का सेल क्या है, परचेज क्या है, उसका अमाउंट तुमको एक्चुअल में पता चलेगा। तो प्रोविजन फॉर depreciation का जब हम लेजर बनाएंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे हम सिखाते हैं बाय ओपनिंग बैलेंस या बैलेंस ब्रॉट डाउन, और यहाँ पे दिखाते हैं टू क्लोजिंग बैलेंस, जो तुम्हारा प्रोविजन फॉर depreciation का ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंस होगा उसको यहाँ पे शो कर देंगे। नेक्स्ट है तुम्हारा जो एसेट हम सेल किए होंगे उस एसेट में जितना depreciation लगा होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को नोट डाउन कर लेना। जो एसेट हमने सेल किया है और उस एसेट पे जितना जितना depreciation लग चुका है वो तुमको क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा, उस प्रोविजन को यहाँ पे हम शो करेंगे टू फिक्स्ड एसेट, मतलब जिसको बेच रहे हैं सिर्फ उसी का वैल्यू का depreciation हम क्या करेंगे यहाँ से हटाएंगे।
अब इसको जब टैली करेंगे अपन तो जो बैलेंसिंग फिगर आएगा ये रहेगा तुम्हारा बैलेंसिंग फिगर करंट ईयर का depreciation. करंट ईयर का depreciation कहाँ पे काम आता है? तो ये काम आता है तुम्हारा नॉन कैश आइटम में ऑपरेटिंग activity में क्या करते हैं, इसको एड बैक करते हैं, ठीक है। अब ये तुम यहाँ पे जब शो करोगे फिक्स एसेट में, तो हम फिक्स एसेट का लेजर भी चेक करते हैं। यहाँ पे फिक्स्ड एसेट के लेजर में यहाँ पे हम दिखाते हैं टू ओपनिंग बैलेंस, यहाँ पे आ जाता है हमारा ओपनिंग बैलेंस, यहाँ पे दिखा देंगे बाय क्लोजिंग बैलेंस। अब देखो यहाँ पे अगर जो मशीन तुम बेच रहे हो या जो एसेट तुम बेच रहे हो वहाँ पे बेचेंगे तो बाय कैश हमारे पास पैसा आएगा, ठीक है। टोटल कॉस्ट पे रखा गया है बिकॉज प्रोविजन फॉर depreciation है, तो उस पर जितना depreciation लगा, जिसको बेच रहे हैं उस पर depreciation लगा हुआ था, जिसको हम जमा करके रखे थे, उस depreciation को यहाँ पे हम शो कर देंगे। तो आ जाएगा यहाँ पे बाय प्रोविजन फॉर depreciation, यहाँ पे शो कर देंगे। अब इस पे तुमको या प्रॉफिट हुआ होगा या लॉस हुआ होगा। अगर प्रॉफिट है तो यहाँ पे दिखा देंगे अपन to profit on sale of fix asset, और अगर लॉस हुआ है तो दिखा देंगे बाय लॉस। ये हमारा ट्रीटमेंट होगा। अब जब इसको हम टैली करेंगे, जब ये हमारा टैली करेंगे तो तुम्हारा कहीं ना कहीं बैलेंसिंग फिगर आएगा। हो सकता है यहाँ पे आए बैलेंसिंग फिगर तो यहाँ टू कैश होगा, या यहाँ पे आए तो यहाँ बाय कैश होगा फिर से। तो इसका मतलब क्या, अगर बाय कैश हो रहा है मतलब क्या हमने और सेल किया है ड्यूरिंग द ईयर, और यहाँ पे अगर टू कैश हुआ है मतलब क्या हमने और परचेज किया है। नॉर्मली तो यहाँ पे आता नहीं है बिकॉज हमने तो ऑलरेडी सेल दिखा चुका है, तो सेल के बारे में तुमको बता चुका है। तुम्हारा डेबिट साइड में आएगा टू कैश या बैलेंसिंग फिगर, ये हमने करंट ईयर में परचेज किया है, तो investing activity में इसको हम लेस करते हैं। तो ये दो चार एडजस्टमेंट कुछ थे जो बताना था तुम लोगों को। ये एडजस्टमेंट बस कर लेंगे तो हमारा बहुत सारा टॉपिक क्लियर हो जाएगा। हो सकता है इस बार CFS में ऐसा हो सकता है कि तुमको तीन मार्क, चार मार्क या पाँच मार्क के क्वेश्चन हैं, या तुमको बहुत बड़े क्वेश्चंस नहीं आएंगे, कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चंस नहीं आएंगे, इंडिविजुअल बेसिस पे क्वेश्चंस आएंगे, एंड बहुत बहुत ज़्यादा चांस है कि तुमको फिक्स्ड एसेट के रिगार्डिंग एक क्वेश्चन आ जाए कि फिक्स्ड एसेट का क्या ट्रीटमेंट होगा एंड उसका investing activity में क्या आने वाला है, depreciation के रिगार्डिंग क्या क्वेश्चन आ सकते हैं तुम्हारे पास। तो इन कुछ चार पांच एडजस्टमेंट को अगर कर लोगे तो ये बहुत ज़्यादा चांसेस है कि तुम्हारा थ्री टू फाइव मार्क्स तुमको आराम से फैच करने मिल जाएगा। अगर इस वीडियो से आप लोगों को कुछ नॉलेज मिली या कुछ हेल्प हुई है तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करो, अपने दोस्तों को बताओ ताकि उनको भी हेल्प मिले एंड वो भी मार्क्स सिक्योर कर सकें। एंड मेरे को सपोर्ट कीजिए ताकि मैं और अच्छे वीडियोस आपके लिए बना पाऊँ। तो कोई भी डाउट्स हो तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना WhatsApp नंबर दिया हुआ है, Instagram की आईडी दी हुई है एंड मेल दिया हुआ है, जिसमें आप तुम आराम से क्वेरी पूछ सकते हो। And please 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 share कीजिए मेरे वीडियो को and subscribe to my channel and keep supporting. Thank you.